सर्दियों के मौसम में अक्सर लोगों के दांत किटकिटाने लगते हैं और शरीर में कपकपी आने लगती है। ये दोनों एक ऐसी क्रिया है जो काफ़ी आम बात है, लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? तो बने रहे वीडियो के एंड तक। मैं हूं आपका दोस्त king और आप देख रहे हैं Top point. ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। आखिरकार क्यों कपकपी आती है? तो बता दें कि हर इंसान को अलग अलग हिसाब से ठंड लगती है। जैसे कोई मामूली ठंड में भी गर्म कपड़े पहनने लगता है तो कोई कड़ाके की सर्दी में भी नॉर्मल कपड़े पहनकर घूमता है। ये सब डिपेंड करता है इंसान के शरीर के त्वचा में मौजूद सेंसर पर, जिनकी संख्या हर एक इंसान में अलग अलग होती है। तापमान में बदलाव होने पर शरीर कांपना शुरू कर देता है या रोंगटे खड़े हो जाते हैं, तो वहीं दांत भी किटकिटाने लगते हैं। दरअसल शरीर के कुछ और भी आत्मरक्षक तरीके होते हैं। जब शरीर को एहसास होता है कि उसे और तापमान की ज़रूरत है तो कपकपी लगती है। अक्सर ऐसी स्थिति में निचले जबड़े में किटकिटाहट होने लगती है। महिलाओं का शरीर आंतरिक तापमान मेंटेन करने में पुरुषों के मुकाबले ज़्यादा स्ट्रांग होता है। उनके शरीर की संरचना ही कुछ ऐसी होती है जिससे बॉडी पार्ट्स को गर्मी मिलती रहती है। एक्सपर्ट्स के मुताबिक कपकपी एक अनैच्छिक क्रिया है जिसके जरिए हमारा शरीर खुद को सक्रिय बनाता है और अगर उसे तत्काल गर्मी नहीं मिली तो हाइपोथर्मिया बीमारी की चपेट में आ सकते हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा जानलेवा है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें।